अस्सलाम डियर स्टूडेंट्स, आई होप कि आप लोग अपने पेपर की तैयारी बहुत अच्छी से कर रहे होंगे। हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं pharmacytechnician second year में आने वाले उन तमाम तर इम्पॉर्टेंट मीन शॉर्ट क्वेश्चंस को जो कि आपके पास पेपर में बहुत दफ़ा आए हैं, रिपीट हुए हैं, ताकि हम लोग अगर इनकी तैयारी कर लें तो शायद की बात है हम लोग जी पेपर में पास हो जाएं, राइट। जैसे कि आप लोग जानते हो pharmacytechnician second year में दो पेपर आते हैं, paper A and paper B. और जो आपका पेपर बी है वो तीन सब्जेक्ट्स को मिलाकर बनता है, जिसके अंदर एक आपका Pharmacology आता है, एक social behaviour law and ethics आता है और एक आप लोगों का आ जाता है जी कंप्यूटर साइंस, राइट। इस वीडियो से पहले हम लोगों ने शॉर्ट क्वेश्चंस देखे थे social behaviour law and ethics के, ठीक है, उसके पास पेपर के इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस हम लोगों ने देखे थे, ठीक हो गया। आज हम लोग Pharmacology के शॉर्ट क्वेश्चंस देखेंगे। लेट्स स्टार्ट। जिसके ऊपर मैंने मीन दो दफ़ा स्टार बनाया है या एक दफ़ा स्टार बनाया है या तीन दफ़ा स्टार बनाया है, इट्स मीन कि वो एक से ज़्यादा मतलब आपके पास पेपर में आ चुका है, यानी कि वो उतना ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला सवाल आप लोगों का, ड्रॉ डायग्राम ऑफ फार्माकोकाइनेटिक्स, ठीक हो गया। ये फार्माकोकाइनेटिक्स की डायग्राम किस तरह की है, ये एक्चुअली आप लोगों के बुक के अंदर डायरेक्टली नहीं लिखी हुई, अगर आप लोग इसको समझना चाहते हो तो इसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप लोग वहां से देख के समझ सकते हैं। अगर फिर भी खुद से लिखना चाहते हो तो इसके अंदर एक्चुअली आप लोगों ने क्या करना है जी, आप लोगों ने फार्माकोकाइनेटिक्स के बारे में पढ़ा है हम लोगों ने कि उसके अंदर क्या होता है जी, ए डी एम ई, पहले एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, मेटाबॉलिज्म और फिर बाद में जी एक्सक्रीशन हो जाती है। तो उस डायग्राम को बनाकर और ठीक है, और उसके बाद आपने उसको एक्सप्लेन करना है, ये आपका सवाल बन जाता है जी, ड्रॉ डायग्राम ऑफ फार्माकोकाइनेटिक्स, ठीक हो गया। सेकेंड आप लोगों का सवाल बनता है जी, डिस्कस पैरेंटल रूट्स, ठीक है, parenteral routes of administration along with advantages and disadvantages. Parenteral routes हमने डिफरेंट तरह के जो हम एडमिनिस्टर करते हैं उनके बारे में हमने लिखना है, ठीक है, और फिर हमने उसके क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसानात हैं, उसके बारे में हम लोगों ने एक्सप्लेन करना है, ठीक है। ये आप लोगों के फर्स्ट चैप्टर में लिखा हुआ है। इसी तरह से आप लोगों का सवाल आया था जी, discuss enteral routes of administration along with advantages and disadvantages. जो आपके ओरल और बकल रूट होता है उसको आपने डिस्कस करना है और उसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस बताने हैं। Question number four, briefly describe drug absorption. Drug absorption आप लोगों का काफ़ी मर्तबा आया है, ठीक है। आप लोग ड्रग एब्जॉर्प्शन के अंदर मुख्तलिफ किस्म के जो आपके प्रोसेसेस हैं, लाइक एक्टिव डिफ्यूजन, सॉरी आप लोगों का पैसिव डिफ्यूजन आ जाता है, एक्टिव प्रोसेस आ जाता है, या फिर आप लोग कहते हो एंडोसाइटोसिस या, या फिर आप लोग एक्सोसाइटोसिस कहते हो, ठीक है, पढ़ते हो, तो वो चीज़ आप लोगों ने इसके अंदर लिखनी है। फिर आ जाता है जी write a note on the drug metabolism. Drug metabolism भी आपका एक से ज़्यादा मरतबा आया है।
Drug elimination and its routes, यानी कि ड्रग एलिमिनेशन क्या होता है और किस किस रास्ते से वो एलिमिनेट हो जाता है उसके बारे में आपने यहाँ पे लिखना है। Question number six, write down major receptor families along with examples. आप लोगों के रिसेप्टर्स आ जाते हैं मुख्तलिफ किस्म के रिसेप्टर फैमिलीज जो आपकी चार लिखी हुई हैं आपकी बुक के अंदर फार्माकोडायनामिक्स में, ठीक है, आप लोगों ने उसके बारे में लिखना है अलॉन्ग विद एग्जाम्पल्स। फिर अच्छा ये क्वेश्चन भी आपका दो मरतबा आ चुका है, दो से बल्कि ज्यादा मरतबा आ चुका है। फिर क्वेश्चन नंबर सेवन भी आपका दो से ज्यादा मरतबा आया है। डिफाइन पोसोलॉजी, प्रो ड्रग क्या होता है, और फिर describe factors modifying action of the dosage of the drug. ठीक हो गया। ये आप लोगों का क्वेश्चन इस तरह से भी आ सकता है कि describe factors modifying action of the dosage of the drugs, या फिर आप लोगों का ये सवाल बन सकता है कि जी describe factors affecting bioavailability of orally given drugs. ठीक हो गया। अच्छा जी, फिर आप लोगों का एक सवाल आया था जी डिफाइन न्यूरोट्रांसमीटर्स, न्यूरोट्रांसमीटर्स क्या हो सकते हैं, क्या होते हैं, and discuss some importance of neurotransmitter. Neurotransmitter की I mean importance बता दें या इंपॉर्टेंट न्यूरोट्रांसमीटर्स कौन कौन से हैं। ठीक हो गया। फिर जी नेक्स्ट चैप्टर की तरफ चलते हैं तो आप लोगों का आ जाता है जी डिफाइन न्यूरॉन, न्यूरॉन क्या है, फिर सिंपैथेटिक एंड पैरासिम्पैथेटिक न्यूरॉन्स क्या होती हैं। ठीक है, ये आप लोगों का मेन जो ए एन एस स्टार्ट होता है उसके स्टार्ट में जो आप लोगों की डेफिनेशंस लिखी हुई हैं, ठीक है, वहां से आप लोग देखोगे कि सिंपैथेटिक पैरासिम्पैथेटिक न्यूरॉन्स या फिर नर्व सेल्स क्या होते हैं। उसके बिल्कुल अगले अगले पेज पे यानी कि यहाँ पर इसके अलावा आप लोग मोटर और सेंसरी न्यूरॉन्स की भी डेफिनेशन देखोगे। उसके बिल्कुल नेक्स्ट पेज पे आपका सिंपैथेटिक एंड पैरासिम्पैथेटिक चार्ट बना हुआ है। ठीक हो गया। अच्छा जी, इसके बाद आप लोगों का आगे लिखा हुआ है जी सिंपैथेटिक पैरासिम्पैथेटिक चार्ट आप लोगों का बना हुआ है पूरा का पूरा। उस वो जी बहुत दफा आता है, ठीक है, उसकी एक्सप्लेनेशन एक से ज्यादा मरतबा आ चुकी है। उस चार्ट को आप लोग बहुत अच्छे से आप लोग पढ़ोगे, ठीक है। फिर write a note on the acetylcholine, acetylcholine क्या होती है, न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकर्स क्या होते हैं, या फिर आप लोग सक्सिनाइल कोलिन की एक्सप्लेनेशन आ जाती है, ये भी एक से ज्यादा मरतबा आ चुका है। इसी तरह से write a note on the atropine and its action, यानी कि उसके जो फार्माकोलॉजिकल एक्शंस क्या हैं, ठीक है। तो ये वाला सवाल भी आप लोगों का मीन एक से ज्यादा मरतबा आ चुका है, या फिर आप लोग इस तरह से भी आता है कि एक्सप्लेन the anti मस्करेनिक्स, ठीक हो गया। फिर आप लोगों का क्वेश्चन आया था जी how benzodiazepines work, benzodiazepines किस तरह से काम करता है, and write its therapeutic uses, और तो आप लोग इसके साथ उसके थेराप्यूटिक एक्शंस भी लिखोगे और थेराप्यूटिक यूजेस भी लिखते हो, ठीक हो गया। फिर ये कि लीवोडोपा क्या है, ठीक है, जहां पर हम लोगों ने पार्किंसनिज्म पढ़ी थी, फिर हमने एंटी पार्किंसंस डिजीज, एंटी पार्किंसंस जो हम लोगों ने ड्रग्स इस्तेमाल की थी, या फिर न्यूरो डिजेनरेटिव डिजीजेज में लीवोडोपा आप लोगों की एक वाहिद एक ड्रग है, एंटी पार्किंसंस डिजीज जो ड्रग होगी, ठीक है, तो वो आप लोगों ने एक्सप्लेन करनी है। फिर आप लोगों का आ जाता है जी what is depression, depression क्या है, और फिर आपने क्लासिफाई करना है एंटी डिप्रेसेंट ड्रग्स को, ठीक हो गया।
इसके बाद डिफाइन हाइपरटेंशन, हाइपरटेंशन क्या है, summarise prototype drugs of the hypertension, hypertension में इस्तेमाल होने वाली मीन कुछ जो अद्वियात हैं, यानी कि यहाँ पे क्या आप लोग लिखोगे, क्लासिफिकेशन ऑफ हाइपरटेंशन लिखोगे। फिर आप लोगों के कुछ drugs like captopril, verapamil, nitroglycerin और क्विनिडीन, ये भी आप लोगों के पास पेपर्स में आ चुकी हैं। इसके बाद डिफाइन एपिलेप्सी, एपिलेप्सी भी एक से ज़्यादा मरतबा आया है आपका। एंजाइना क्या होता है, टाइप्स ऑफ एंजाइना जो आपका स्टेबल अनस्टेबल एंजाइना जो है उसकी मीन उसकी डेफिनेशंस, और फिर प्रोटोटाइप ड्रग्स यानी कि एंजाइना के लिए कौन सी ड्रग्स इस्तेमाल करते हो आप लोग, उसके बारे में आपने क्लासिफिकेशन याद करनी है। फिर क्लासिफिकेशन ऑफ एंटी अल्सर्स, ठीक है, एंटी अल्सरेंट्स जो हैं उसकी क्लासिफिकेशन लिखनी है। पीपीआई क्या होता है, एच टू रिसेप्टर ब्लॉकर क्या है, और एंटी इमेटिक्स की, की भी क्लासिफिकेशन लिखनी है आप लोगों ने, ठीक है। ये भी आप लोगों के पास पेपर में आ चुका है, जिसके अंदर से एंटी अल्सर जो है वो बहुत ज्यादा दफा आया है। Define diarrhoea and prototype drugs use to treat diarrhoea, diarrhoea क्या होता है और डायरिया को के इलाज के लिए हम लोग कौन कौन से मेडिसिन इस्तेमाल करते हैं, यानी कि यहाँ पर भी उसकी क्लासिफिकेशन आ जाएगी। फिर हम लोग जेनिटो यूरिनरी ड्रग्स में डायूरेटिक्स आ जाते हैं, थायजाइड डायूरेटिक्स, लूप डायूरेटिक्स और स्पाइरोनोलेक्टोन। जी, स्पाइरोनोलेक्टोन एक से ज्यादा मर्तबा आ चुका है। फिर नोट ऑन अस्थमा, अस्थमा की डेफिनेशन लिखोगे, ठीक है, और उसके साथ साथ कौन सी मेडिसिन इस्तेमाल करते हो अस्थमा के इलाज के लिए, वो वाली आ जाती हैं drugs use to treat asthma. और कीमोथेरेपी क्या होती है, ठीक है, और इसके साथ उसकी क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन में सारे के सारे नेम्स लिखते हो, बहुत अच्छी बात है, लेकिन उसके अंदर स्पेसिफिकली एंटी फंगल, एंटीवायरल और एंटीबायोटिक की डेफिनेशन ज़्यादा आई है, और इन तीन में भी ज़्यादा जो ज़्यादा दफ़ा जो आया वो एंटीवायरल आया है। अच्छा जी, इसके बाद आप लोगों का एनेस्थीसिया, एनेस्थीसिया क्या होता है, कितने टाइप्स का है, लाइक आप लोग कहते हो जनरल एनेस्थेटिक्स होते हैं या इनहेल्ड एनेस्थेटिक्स हैं। फिर आप लोगों के स्टेजेस ऑफ एनेस्थीसिया जो आप लोगों के बुक के अंदर लिखी हुई हैं वो चीज़ वो आप लोगों के पास पेपर में आई है। फिर कि ऑटोकॉइड्स क्या होते हैं और डिफाइन इम्पॉर्ट I mean जो ज़्यादा इंपॉर्टेंटली जो आया है सवाल ऑटोकॉइड्स के अंदर वो हिस्टामिन, हिस्टामिन रिपीटेटिवली आया है। फिर टॉक्सिसिटी क्या होता है, three general ways to toxic of toxicity and its treatment, उसके ट्रीटमेंट के लिए क्या आप लोग इस्तेमाल करते हो। और फिर एंटीडॉट्स क्या होते हैं, उसकी डेफिनेशन और उसके फंक्शंस, ठीक है, एंटीडॉट्स की डेफिनेशन और उसके फंक्शंस। इतने सवाल जो है वो आप लोगों के पास पेपर में बार बार आए हैं। I hope कि अगर आप लोग इनको तैयार कर लेते हो तो पास हो जाओगे इंशाल्लाह, राइट। अगर इसके अंदर से कोई भी क्वेश्चन हो जो आप लोगों का नहीं समझ में आया हुआ है तो आप लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कर सकते हैं, मैं उसको I mean explain कर दूंगी।
राइट। और क्लासिफिकेशन जो है उन सबको बहुत अच्छे से याद करने के लिए बहुत ही आसान तरीका कि अगर तो आप लोग अपनी क्लासिफिकेशंस को कुछ मीन एक दो पेजेस के ऊपर ही समराइज कर लेते हो और फिर बाद में उसको उठा के आप जी उसको रट्टा लगा लेते हो, तो आप लोग बहुत बहुत अच्छे से अपनी क्लासिफिकेशंस को याद कर सकते हैं, ठीक है। आप लोगों के Pharmacology के ज़्यादातर जो सवालात हैं वो या तो स्टार्ट वाले चैप्टर्स में से आते हैं या फिर एंड वाले चैप्टर्स में से आते हैं, लाइक कीमोथेरेपी, ऑटोकॉइड्स, टॉक्सिसिटी, या फिर स्टार्ट वाला जो पोसोलॉजी है, इंट्रोडक्शन है, या फिर ए एन एस है, उसमें से बहुत ज़्यादा सवालात आते हैं, ठीक है। और इसी तरह से आप लोगों के अच्छा क्लासिफिकेशंस आती हैं इसके अलावा, ठीक है। और इस आप लोगों के एमसीक्यूज के लिए भी आप लोगों के जो क्लासिफिकेशन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आप लोग क्लासिफिकेशन को याद कर लेते हो तो आप लोगों के एमसीक्यूज भी काफ़ी हद तक कवर हो जाते हैं उसके अंदर, राइट। I hope कि आप लोग अपने पेपर की तैयारी बहुत अच्छे से करोगे। Wish you all the best. Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।